Hello everyone, welcome to Nishant eAcademy. इस वीडियो में हम लोग DRDO Ceptam 10 Admin and Allied के एग्जाम डेट के बारे में बात करेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स के डाउट है कि सर एग्जाम डेट कब होगा, तो एक्सपेक्टेड एग्जाम डेट क्या होनी चाहिए ये हम लोग आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। यहाँ पे चीज़ें हवा में नहीं होंगी, जो भी चीज़ें वेबसाइट पर अवेलेबल है डीआरडीओ के, उन्हीं के बिहाफ पर मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा और उसी के आसपास आपको एग्जाम डेट देखने को मिलेगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये है कि सर सारे पोस्ट के लिए एग्जाम डेट एक ही दिन होगा क्या? तो ये नहीं हो सकता, ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि नंबर्स बहुत सारे हैं स्टूडेंट्स के यहाँ पे। तो आपको अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग डेज पे एग्जाम देखने को मिलेगा। अब ये भी हो सकता है कि दो अलग-अलग पोस्ट का जो एग्जाम डेट है उसके बीच में काफी ज्यादा लंबा गैप मिले, क्योंकि उसका रीजन ये है कि एक बच्चे ने दो या दो से ज्यादा पोस्ट के लिए भी अप्लाई करा हुआ है। तो क्या होगा कि एक ही बच्चा एक टाइम पे एक सिटी में और फिर अगेन नेक्स्ट डे दूसरे सिटी में नहीं जा सकता। तो यहाँ पे आपको गैप अच्छा खासा दिखेगा एग्जाम में और इसका प्रूफ है, ठीक है। जो भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा इसका प्रूफ है, वेबसाइट पर अवेलेबल है, इसलिए डायरेक्ट मैं आपको वेबसाइट खोल करके दिखा रहा हूँ डीआरडीओ का। अभी रिसेंटली डीआरडीओ ने एक पेपर लिया हुआ था डीआरडीओ सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट का, ठीक है, एसटीए के नाम से ये पेपर है, एसटीए बी कहते हैं इसे। और साथ ही साथ इन्होंने टेक्नीशियन ए का भी पेपर लिया हुआ था। इन दोनों पोस्ट की नोटिफिकेशन एक साथ आई थी और इन दोनों पोस्ट के लिए जो अप्लाई करने की लास्ट डेट थी वो 23 सितंबर 2022 थी, यानी कि लास्ट स्टूडेंट अप्लाई कर सकते थे 23 सितंबर 2022 तक। इसके बाद जो एग्जाम डेट लिया गया है वो लिया गया है 15 नवंबर को। 15 नवंबर को जो पेपर हुआ है वो सिर्फ एसटीए बी का हुआ है, ठीक है, senior technician assistant B, STA B का टीयर 1 का पेपर हुआ है। अभी टेक्नीशियन ए यानी कि टेक ए का पेपर होना बाकी है टीयर 1 का। अभी ये होगा कब? तो इन्होंने अपने नोटिफिकेशन में यहाँ पे ये मेंशन करा हुआ है इस वाले पॉइंट पे कि जो टेक, टेक ए है यानी टेक्नीशियन ए का टीयर 1 का जो पेपर है ये 6 से लेकर के 11 जनवरी 2023 तक शेड्यूल्ड है। मतलब 6 से लेकर के 11 जनवरी 2023 तक ये एग्जाम होने के चांसेस है। और इसके साथ साथ जो इन्होंने एसटीए, बी का टीयर 1 का पेपर लिया था तो उसका रिजल्ट भी इन्होंने अनाउंस कर दिया, और फिर टीयर 2 का पेपर, और उसका टीयर 2 का पेपर वो 12 जनवरी 2022 को होगा। तो आप यहाँ पे ये देखो, अ, 6 से 11 जनवरी और 12 जनवरी इनका बुक है ऑलरेडी कि इन्होंने जो पहला वाला जो पेपर लिया हुआ है उसी का यहाँ पे इवेंट है, उसी का जो है नेक्स्ट पेपर या फिर टीयर 1 का पेपर जो है यहाँ पे कंडक्ट होगा। थोड़ा सा यहाँ पे समझो कि लास्ट डेट अप्लाई करने की थी वो थी 23 सितंबर 2022, और इसका मैं पहला वाला जो एसटीए ए का जो पेपर है उसका जो एग्जाम डेट है वो है मेरा 15 नवंबर। तो अप्रोक्सीमेटली 52 दिन, 52 डेज, 52 डेज के आसपास जो है टाइम मिला हुआ है यहाँ पे एक एग्जाम का प्रिपरेशन करने के लिए।
सेप्टम 10 का जो अभी इन्होंने एग्जाम डेट अभी तक अनाउंस नहीं करा है, जिसका आपने फॉर्म भरा हुआ है एडमिन एंड एलाइड वाला, इसका जो एप्लीकेशन का लास्ट डेट था वो पहले 7 दिसंबर था, बाद में इसे बढ़ा करके 9 दिसंबर कर दिया गया, यानी 9 दिसंबर तक जो है बच्चे अप्लाई कर सकते थे। और इसका जो एग्जाम होगा ठीक इसके डेढ़ महीने के बाद, आप मिनिमम डेढ़ महीने के बाद आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो डेढ़ महीने के बाद यानी जनवरी में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब जनवरी में कब होगा तो आपको इससे क्लियर हो रहा है कि ये जो है 12 जनवरी के बाद पेपर होगा, क्योंकि 12 जनवरी तक अथॉरिटी है पूरी की पूरी जो है बिजी होगी सेप्टम 10 टेक ए टीयर 1 का एग्जाम कंडक्ट करवाने में और उसके बाद S T A B tier 2 का एग्जाम कंडक्ट करवाने में। तो ऑब्वियस है उसके बाद जो है वो पेपर लेगी। अब चीजें अरेंज करने में थोड़ा सा समय लगता है, तो एक वीक का आप मान के चल सकते हो गैप होगा। उसके बाद जो है आपको एस टी ए बी के बाद एक वीक यानी 12 के बाद 7 आप मान लो, 7 2 9, तो यानी 20 जनवरी, 20 जनवरी के बाद पेपर होगा। कंडीशन अप्लाइड, कंडीशन क्या है, अभी जैसा आप कोविड का केसेस सुन रहे हो कि इंक्रीज हो रहा है, तो अगर कोविड के केसेस बढ़े तो लॉकडाउन लग सकता है कुछ शहरों में, कुछ सिटीज में, तो जिसके कारण जो ये एग्जाम जो है वो थोड़ा और डिले होने के चांसेस है। तो अगर सारी चीजें नॉर्मल हुई तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जनवरी के एंड में इसका पेपर होगा, और अगर चीजें थोड़ी सी एडवर्स हो गई तो वहां पे पेपर थोड़ा डिले होने के चांसेस है। इस वीडियो में यही था। अगर आप डीआरडीओ से related best courses and mock test में इंटरेस्टेड हैं तो affordable prices पे आपको Nishant eAcademy App पर डीआरडीओ से रिलेटेड सारे पोस्ट के लिए आपको कोर्सेस एंड टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी। Thanks for watching this video and wish you good luck for your paper.